हम सभी YouTube क्रिएटर्स के लिए YouTube के द्वारा एक नया फीचर लॉन्च कर दिया गया है, जिसके थ्रू हम अपनी वीडियो को स्वयं से रेटिंग करेंगे और उसी रेटिंग के ब्याप पे हमें एड्स मिलेंगे और उन एड्स के रुपए हमारे अकाउंट में आएंगे। सो इस वीडियो को हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे कि किस प्रकार से हमें ये प्रोसेस को कंप्लीट करना है और किस प्रकार से हमें अपनी वीडियो में कैसे रेटिंग्स देनी है और रेटिंग देने से पहले हमें किन-किन बातों का ध्यान देना है वो भी बहुत ज़रूरी है। सो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को आपको एंड तक देखना जरूरी है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टेप नंबर वन से शुरू करेंगे कि सबसे पहले वीडियो को अपलोड करना है और अपलोड करने के बाद ये जो सेल्फ सर्टिफिकेशन वाला एक ऑप्शन यहाँ पर इंट्रोड्यूस हुआ है, इसको हम डीपली स्टडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पर youtube में वीडियो को अपलोड करने के लिए गूगल क्रोम को यूज करूँगा। जैसे ही आप YouTube स्टूडियो को क्रोम ब्राउजर में ओपन करोगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ओपन होगा। सो सबसे ऊपर साइड में एक ऑप्शन आता है क्रिएट करने का, सो इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से अपलोड वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे, नीचे एक ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। सेलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पर तीन ऑप्शन आएंगे, camera, camera video and media. अगर आपने कोई वीडियो ऑलरेडी रिकॉर्ड करके रखी हुई है तो इसके लिए आपको मीडिया ऑप्शन को चूज करके, सो यहाँ पर मैं उस वीडियो को चूज करूँगा जो मैंने पहले से तैयार करी हुई है, कुछ इस प्रकार से। अब यहाँ पर आपको वीडियो का टाइटल जो भी लिखना है वो सारा कुछ यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, आगे प्रोसीड करना है और यहाँ पे मोनेटाइजेशन का एक बटन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। सारी कहानी यहीं पर से शुरू होती है कि youtube में जो सेल्फ सर्टिफिकेशन का ऑप्शन आता है, इसके लिए आपको मोनेटाइजेशन ऑन वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से ऑन करके डन करना है। जैसे आप डन करेंगे तो स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपकी वीडियो की अपलोडिंग हो रही है। इस वीडियो की अपलोडिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर बहुत सारी कंडीशंस आ जाएंगी। इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही आपने नेक्स्ट के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन आता है ad Suitability का। इसी ad Suitability के ऑप्शन में नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर अपनी वीडियो के लिए रेटिंग देनी है। जैसे कि यहाँ पर हम सारे ऑप्शंस को रीड करेंगे। यहाँ पर इनअप्रोप्रिएट लैंग्वेज अगर आपने चूज करी है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो के ऊपर क्लिक करेंगे। बेसिकली आपको जो ये कंडीशंस दी जा रही हैं इनमें से सभी को एग्री करना है, मतलब कि आपके वीडियो में ये सारी कंडीशंस नहीं होनी चाहिए, जैसे कि इनअप्रोप्रिएट लैंग्वेज, एडल्ट कंटेंट या फिर वियोलेंस या फिर शॉकिंग कंटेंट या फिर हार्मफुल एंड डेंजरस एक्ट या फिर इनेबलिंग डिसऑनेस्टी बिहेवियर, मतलब गलत व्यवहार। ये सारे कंटेंट आपके वीडियो में नहीं होने चाहिए। इन सभी को एग्री करने के लिए आपको जाना है स्क्रॉल डाउन करके नन ऑफ द एबव के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आपने यहाँ पे क्लिक किया, अब आप राइट हैंड साइड में जाएंगे तो आपके पास यहाँ पर आएगा सबमिट रेटिंग करने के लिए। जैसे आप सबमिट रेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी रेटिंग यहाँ पर लॉक हो जाएगी। इसके बाद आप इस रेटिंग में कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते हैं। बट आपको ध्यान देना है कि आपने जो रेटिंग दे रखी है वो बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए, अदरवाइज YouTube की टीम बैक एंड में इसको मोनेटाइज भी करती है कि आपका जो कंटेंट है वो सही है या फिर नहीं है। सो आपको केयरफुल रहना है और आपको उसी के हिसाब से यहाँ पर रेटिंग देनी है और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ से वीडियो को अपलोड कर देना है। जैसे आप वीडियो अपलोड करेंगे यहाँ नेक्स्ट के ऊपर जाना है। लास्ट में यहाँ पर वीडियो चेक हो रही है तो कॉपीराइट का कोई भी इशू नहीं मिल रहा है यहाँ पे। सो इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन आएगा ad Suitability का। Ad Suitability भी नहीं है मेरे वीडियो में क्योंकि मैंने ये खुद से रिकॉर्ड किया हुआ है और इसमें किसी भी प्रकार का मिसबिहेव नहीं किया हुआ है। सो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट में क्लिक करके अपलोड कर देना है और इसका थंबनेल चेंज कर लेना है। इसके अलावा टैक्स इसमें लगा लेने हैं और इसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो YouTube में अपलोड हो जाएगा और इस वीडियो में आपके पास आएगा ग्रीन डॉलर का निशान, मतलब कि यहाँ पर कोई भी एड्स चल सकता है। सो आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि YouTube के सेल्फ सर्टिफिकेशन वाले फीचर को किस प्रकार से यूज करते हैं और आने वाली वीडियोज में हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।